हे दोस्तों, आज हम एक ऐसा टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जो यंगस्टर्स के बीच बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है। हाँ, आप सही सोच रहे हैं, हम बात कर रहे हैं food truck business की। क्या आपने कभी सोचा है कि आपका अपना food truck हो जहाँ लोग लाइन लगाकर आपके टेस्टी फूड का इंतज़ार कर रहे हो? अगर हाँ, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। तो चलिए इस जर्नी की शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि food truck business को कैसे स्टार्ट किया जाए और इसे सक्सेसफुल बनाने के लिए किन किन चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। Point number one, finding your niche and target audience. तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि आपके food truck में खास क्या होगा, मतलब आपका niche क्या होगा। और ये जानने के लिए आपको अपने एरिया में थोड़ा मार्केट रिसर्च करना पड़ेगा। देखिए, मार्केट में बहुत सारे food trucks होते हैं, कुछ स्पेशलाइज होते हैं बर्गर्स में, कुछ पिज़्ज़ा में और कुछ देसी street food में। लेकिन आपको ये देखना होगा कि आपका यूनिक सेलिंग पॉइंट क्या होगा और उसके बाद आपको अपने target audience को पहचानना होगा। मान लीजिए आप हेल्दी फूड सर्व करना चाहते हो तो आपके target audience हो सकते हैं जिम जाने वाले लोग, हेल्थ कॉन्शियस लोग। वही अगर आप कुछ फ्यूजन फूड ट्राई कर रहे हो तो आप यंग जनरेशन को टारगेट कर सकते हो जो नई और एक्साइटिंग चीज़ें ट्राई करना चाहते हैं। तो मार्केट को अच्छे से रिसर्च करो, मार्केट को समझो और फिर डिसाइड करो कि आप किस target audience को सर्व करना चाहते हो और वही बनेगा आपका niche. काफ़ी लोग पूछते हैं food truck के लिए सही लोकेशन कैसे चुने। आपको ऐसी लोकेशन चुननी होगी जहाँ बहुत प्रतिस्पर्धा ना हो और जहाँ भीड़भाड़ हो, खासकर उन जगह पर जहाँ युवा और पेशेवर लोग आते जाते रहते हो। और यह सुनिश्चित करें कि आपका ट्रक ऐसा खड़ा हो जहाँ लोगों को देखने में कोई परेशानी ना हो और ट्रैफिक में भी रुकावट नहीं आए। Point number two, creating a killer menu. अब बात करते हैं मेनू की, क्योंकि food truck का दिल तो उसका मेनू ही होता है ना। एक शानदार मेनू तैयार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन ध्यान रहे मेनू ऐसा होना चाहिए जो आपके niche और target audience को अपील करे। मेनू बनाते वक्त क्वालिटी और क्वांटिटी का बैलेंस रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मतलब हर डिश टेस्टी और क्वालिटी वाला होना चाहिए। लेकिन साथ ही आपको ये देखना होगा कि आप बहुत सारे आइटम्स भी नहीं रखें। अपने मेनू में ऐसे आइटम्स को शामिल करें जो जल्दी तैयार हो सके, क्योंकि food truck का कंसेप्ट ही है क्विक और डिलीशियस फूड। और हाँ, मेनू में आप सीजनल आइटम्स भी रख सकते हो जो हर सीज़न चेंज होते रहे। इससे कस्टमर को हर बार कुछ नया मिलेगा और आपके बिजनेस में भी ताजगी बनी रहेगी। Point number three, cost and budgeting. अब अगर आप अपना food truck सेटअप कर रहे हैं तो सबसे पहले बात आती है बजट की, क्योंकि बजट सबसे क्रुशियल पार्ट है इस जर्नी का।
तो चलिए इसे ब्रेक डाउन करते हैं और समझते हैं। तो सबसे पहले आपको एक अच्छा और फंक्शनल food truck चाहिए होगा। food truck खरीदने या कस्टमाइजेशन का खर्चा थोड़ा हाई हो सकता है, लेकिन यह एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है। food truck खरीदते वक्त या कस्टमाइज करते वक्त ध्यान दें कि आपके मेनू के अनुसार ट्रक का साइज सही हो। उदाहरण के लिए अगर आप इटालियन और कॉन्टिनेंटल फूड सर्व करना चाहते हैं तो एक अठारह फीट लंबा ट्रक अच्छा रहेगा। एक नया ट्रक आपको आठ से दस लाख का पड़ सकता है, लेकिन आप पुराने ट्रक को भी तीन से पाँच लाख में खरीद सकते हैं। बस शर्त यही है कि बस वह सही कंडीशन में हो और उसके पास सभी ज़रूरी दस्तावेज हो। फिर आता है किचन इक्विपमेंट का खर्चा। इसमें gas stove, refrigerator, cooking utensils, grills और सफाई के सामान भी शामिल है। और हाँ, शुरुआती दौर में एक से दो वीक का इन्वेंट्री का खर्चा भी शामिल करें। नेक्स्ट है लाइसेंसेस और permits. ये समय के साथ चेंज भी हो सकते हैं, कुछ नए लाइसेंसेस भी आपको लेने पड़ सकते हैं। सो बिजनेस स्टार्ट करने से पहले अपने एरिया में अच्छे से मार्केट रिसर्च कर लें और जान लें कि कौन-कौन से permits और लाइसेंस अभी लग रहे हैं और वो प्राप्त कर लें। अभी करंट में मैं जब वीडियो बना रहा हूँ तब जो लाइसेंसेस लग रहे हैं मैं आपको बता दे रहा हूँ, पर आप अपना बिजनेस स्टार्ट करने से पहले अपने एरिया में अच्छे से जानकारी ले लें कौन से लाइसेंसेस और परमिट चाहिए बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, और वो लेके ही आप बिजनेस को स्टार्ट करिए लीगल तरीके से। सो food truck business के लिए सबसे पहला लाइसेंस है fire safety certificate fire department से, शॉप और एस्टेब्लिशमेंट लाइसेंस स्थानीय नगर निगम से, आरटीओ से एनओसी अपने वाहन के लिए, food safety and standards authority of India FSSAI licence mobile vendor के लिए, किचन इंश्योरेंस किचन के लिए। इन दस्तावेजों की लागत लगभग पचास हज़ार तक हो सकती है। समय के साथ ये कम ज़्यादा भी हो सकती है। तो बिजनेस स्टार्ट करने से पहले अच्छे से जानकारी ले लें कि कौन-कौन से लाइसेंसेस और permits चाहिए इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए आपके एरिया में, और जानकारी लेने के बाद ही आप लीगल तरीके से अपने बिजनेस को स्टार्ट कीजिए। नेक्स्ट है स्टाफ की आवश्यकता। food truck के लिए आपको दो शेफ और एक हेल्पर की आवश्यकता होगी। शेफ की सैलरी तेरह से पंद्रह हज़ार तक हो सकती है, जबकि हेल्पर की सैलरी आठ हज़ार से दस हज़ार तक हो सकती है। डिलीवरी मॉडल के लिए आप दो डिलीवरी बॉय भी रख सकते हैं या थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक कंपनी के साथ भी टाई अप कर सकते हैं। नेक्स्ट है पॉइंट ऑफ सेल सॉफ्टवेयर। एक अच्छा पॉइंट ऑफ सेल सॉफ्टवेयर आपके डेटा को सुरक्षित रखने और आपकी बिक्री और इन्वेंट्री को ट्रैक करने में मदद करता है। इसका खर्च लगभग 24 से पच्चीस हज़ार प्रति वर्ष हो सकता है। नेक्स्ट है स्टाफ के लिए यूनिफॉर्म। स्टाफ यूनिफॉर्म आपके ब्रांड को पेशेवर लुक देता है। एक कॉलर टी शर्ट की लागत 200 से 300 रुपये हो सकती है और शेफ के लिए कोट की लागत 400 से 600 रुपये प्रति कोट हो सकती है। सो आप ज़रूर से अपने स्टाफ के लिए यूनिफॉर्म लें और अपने बिजनेस को एक पेशेवर लुक दें। Point number four, securing permits and licenses. अब हम बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप पे आ चुके हैं, जो कि है लाइसेंसेस और permits. ये ऐसा पार्ट है जिसे अवॉइड नहीं कर सकते।
सबसे पहले आपको अपनी लोकल अथॉरिटीज़ से चेक करना होगा कि आपके एरिया में food truck ऑपरेट करने के लिए कौन कौन से लाइसेंस और परमिट ज़रूरी है। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि बिना permits के काम करना लीगल नहीं है और इससे आपको फाइन भी हो सकता है। Point number five, designing your food truck. तो अब हम बात करते हैं आपके food truck के डिज़ाइन की। देखिए, आपका ट्रक सिर्फ एक किचन नहीं है, यह आपका ब्रांड भी है। सबसे पहले तो ट्रक के बाहर का डिज़ाइन बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यह वही चीज़ है जो सबसे पहले लोगों की नज़र में आती है, तो इसे ब्राइट, अट्रैक्टिव और मेमोरेबल बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ ऐसा जो लोग देखते ही पहचान जाए। ट्रक का इंटीरियर भी उतना ही इम्पोर्टेंट है। किचन एरिया को इफिशिएंटली डिज़ाइन करें ताकि कुकिंग प्रोसेस स्मूथली हो सके। हर चीज़ की प्लेसमेंट ऐसी होनी चाहिए कि कुकिंग करते वक्त आपको बार बार इधर उधर ना भागना पड़े। और हाँ, कस्टमर के लिए भी थोड़ी स्पेस बनाएं जहाँ वे आराम से खड़े होकर ऑर्डर दे सकें और खाना एंजॉय कर सकें। आपके लिए छोटा सा क्वेश्चन यहाँ, आपके हिसाब से food truck का डिज़ाइन कितना इम्पोर्टेंट है? वन से लेकर टेन तक रेट करें और हमें कमेंट में बताएं। Point number six, setting up operations. अब बात करते हैं डेली ऑपरेशंस की। ऑपरेशंस को सही से सेटअप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि यही वो चीज़ है जो आपके बिजनेस को स्मूथली चलाने में मदद करती है। सबसे पहले आपके स्टाफ को अच्छी तरह से ट्रेन करें। हर कोई अपनी जिम्मेदारी जानता हो और सभी के काम में कोऑर्डिनेशन हो। इससे आपकी सर्विस फास्ट और एफिशिएंट होगी। इंग्रेडिएंट्स की रेगुलर सप्लाई को सुनिश्चित करें ताकि आपको किसी भी दिन की कमी ना हो। और हाँ, अपने food truck के मेनू और क्वालिटी को कंटिन्यूसली मॉनिटर करते रहें ताकि कोई कमी ना रह जाए। कस्टमर के साथ भी इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपनी सर्विस को पर्सनल टच दें ताकि लोग बार बार आपके food truck पर आना चाहिए। Point number seven, marketing your food truck. आखिर में अगर आपको अपने food truck को सक्सेसफुल बनाना है तो मार्केटिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आजकल सोशल मीडिया सबसे बड़ा टूल है। अपने food truck की सोशल मीडिया पर प्रेजेंस बनाएं। फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर जैसे प्लेटफॉर्म पर अपने food truck के बारे में पोस्ट करें, फूड की पिक्चर शेयर करें और रिव्यूज़ कलेक्ट करें। इसके साथ ही लॉयल्टी प्रोग्राम चलाएं जिससे आपके रेगुलर कस्टमर्स को बेनिफिट मिले। इससे ना ही सिर्फ आपके कस्टमर बढ़ेंगे बल्कि आपके ब्रांड की वैल्यू भी इंक्रीज होगी। और हाँ, पब्लिक इवेंट्स में भी पार्टिसिपेट करें और अपने ट्रक को ब्रांड के रूप में प्रमोट करें। और यहाँ पे आपके लिए एक छोटा सा पोल है, आपका food truck किस तरह का होगा और आप इसे कैसे मार्केट करोगे, अपने आइडियाज़ कमेंट में ज़रूर बताएं। अपने आइडियाज़ कमेंट में ज़रूर शेयर करें। तो दोस्तों, ये थी हमारी food truck business की कंप्लीट गाइड। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों और रिलेटिव्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
ताकि ऐसे ही आगे आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। अगर आपका कोई भी सवाल हो या आपको किसी भी बिजनेस आइडिया रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए या वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं, हम ज़रूर बनाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद and all the best for your food truck business.